Subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Choudhary, and in this video I will discuss about the phase 2 reactions of the drug metabolism. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे Drug Metabolism के Phase 2 reactions के बारे में। बात करें हम Drug Metabolism की तो दो फेज़ में होते हैं। फेज़ 1 जो कि आपके नॉन सिंथेटिक रिएक्शंस हैं, जबकि फेज़ 2 आपके सिंथेटिक रिएक्शंस हैं। बात करें इस टॉपिक की तो अगर आप फार्मेसी के स्टूडेंट हैं तो B.Pharm 4th semester आपके Medicinal Chemistry 1 और आपके pharmacology 1 दोनों में ही ये इन्वॉल्व होते हैं, दोनों का ही यूनिट नंबर 1 का ही पार्ट है। So if you want to watch my previous videos regarding the medicinal chemistry, pharmacology and the organic chemistry, you can check the description box below or by using this link. So now let's discuss about the topic. So drug metabolism means biochemical alteration of the drug or xenobiotic within the body is known as the drug metabolism. Means किसी भी ड्रग का, किसी भी xenobiotic का, किसी भी फॉरेन सब्सटेंस का हमारी बॉडी के अंदर में उसका Metabolism होना, उसका बायोकेमिकल अल्ट्रेशन होना एक तरीके से Drug Metabolism है, जिसको हम Biotransformation भी बोलते हैं, जो कि दो फेज में होता है, फेज़ 1 और फेज़ 2। फेज़ 1 रिएक्शंस जो हैं बेसिकली नॉन सिंथेटिक रिएक्शंस हैं, मीन्स उसमें केवल फंक्शनल ग्रुप ही अल्टर्ड होते हैं, उसमें कोई भी नया सब्सटेंस बनता नहीं है, मीन्स Conjugation Reactions नहीं होते हैं। जबकि Phase 2 reactions जो हैं उसको हम सिंथेटिक रिएक्शंस या Conjugation Reactions या फिर एनाबॉलिक रिएक्शंस बोल सकते हैं। उसके अलावा इसको हम डिटॉक्सिफिकेशन रिएक्शंस भी बोलते हैं। मीन्स क्योंकि ये जो रिएक्शंस हैं फेज़ 2 उनमें सिंथेसिस होता है, मीन्स आपके कॉन्जुगेशन होता है, इसलिए इसमें आपके एक तरीके से आपका एनाबॉलिक प्रोसेस है, बहुत एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। और ये जो ड्रग है, क्योंकि बेसिकली ये जितने भी ड्रग हैं उनकी जो एक्टिविटी है उसको टर्मिनेट करता है, उनके चाहे फार्माकोलॉजिकल एक्शन हो या फिर आपके टॉक्सिक एक्शन हो, उसको एलिमिनेट करता है या टर्मिनेट करता है। इसलिए ये जो रिएक्शंस हैं हम डिटॉक्सिफिकेशन रिएक्शंस भी बोलते हैं, क्योंकि ये हमारे बॉडी से एलिमिनेट करने के लिए हेल्पफुल करता है। Means it enhance the polarity of the drug by conjugation with the polar moiety, polar endogenous moiety. Means क्या करता है ये हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे पोलर मोइटीज हैं, जैसे कि बात करें ग्लाइसिन हो, आपके ग्लूकोनिक एसिड हो, सल्फेट हो, बहुत सारे पोलर मोइटीज हैं। तो ये जो है आपके ड्रग्स में, आपके जो ड्रग होंगे, जो मेटाबोलाइट होंगे फर्स्ट फे-, फेज़ 1 से, तो फेज़ 1 में होने के बाद क्या होता है, उनमें जो फंक्शनल ग्रुप हैं वो अल्टर्ड होते हैं। बेसिकली इसमें O H, S H, N H group change हो जाते हैं। ये जो ओ एच, एन एच और एस एच ग्रुप हैं, इनसे फिर जो हमारा पोलर मोइटीज हैं, जैसे कि बात करें हम लोग ग्लाइसिन की, ग्लूटाथियोन की, ग्लूकोनिक एसिड की, मिथाइल की, सल्फोनी, सल-, सल्फेट की, ये सब जगह बाइंड अप होते हैं और उनकी पोलैरिटी इन्हेंस होगी ताकि वो जल्दी से जल्दी आपके हमारी बॉडी से निकल सके, एक्सक्रीट आउट हो सके, क्योंकि polar drugs are better excreted from the urine as compare to the lipid soluble drugs. क्योंकि जो पोलर ड्रग होते हैं वो इजीली एक्सक्रीट आउट हो जाते हैं हमारे यूरिन के थ्रू, लेकिन जो नॉन पोलर ड्रग हैं या लिपिड सोलबल ड्रग हैं वो आपके हमारे यूरिन से इजीली एक्सक्रीट आउट नहीं होते हैं, क्योंकि वो आपके रीनल ट्यूब्यूल से रीएब्जॉर्ब हो सकते हैं, ठीक है। And second is the terminate the biological action. जैसा कि हमने कहा कि ये जो जितने भी ड्रग के बायोलॉजिकल एक्शंस हैं उसको टर्मिनेट करता है, उसको ख़त्म करता है। कुछ अपवाद होते हैं, जैसे कि बात करें मॉर्फिन की, तो मॉर्फिन अगर आपके ग्लूकोनिक एसिड से भी कंजुगेट करते हैं तब भी उनकी एक्टिविटी बनी रहती है, वो कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय नहीं होती है। कुछ अपवाद हैं, आप उसको के डी त्रिपाठी से देखिए, आपको मिल जाएगा आंसर। उसके अलावा बात करें इनमें जो आपके रिएक्शंस हैं वो आपके माइक्रोसोमल एंजाइम्स के थ्रू भी होते हैं और नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम्स के भी थ्रू होते हैं, दोनों होते हैं, ठीक है। माइक्रोसोमल एंजाइम्स मतलब ऐसे एंजाइम्स जो हमारे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, खासकर जो लीवर सेल्स हैं उनमें जो आपके स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स हैं उनमें जो माइक्रोट्यूबुल सिस्टम है उनमें इनबिल्ट होते हैं, उनमें प्रेजेंस होते हैं, उनको बोलते हैं माइक्रोसोमल एंजाइम्स। बाकी जो एंजाइम्स हैं जो, जो कि आपके साइटोप्लाज्म में होगा या माइटोकॉन्ड्रिया में होगा उनको हम बोलते हैं नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम्स। ये जो एंजाइम्स हैं हमारे लीवर पे मेनली होते ही हैं, उसके अलावा आपके जो ब्लड हैं, आपके जो जीआई फ्लूइड्स हैं, इंटेस्टिनल फ्लूइड्स हैं, आपके प्लाज्मा है, आपके लंग्स हैं, ब्रेन है या स्किन है, इनमें भी प्रेजेंस हो सकते हैं, ठीक है। तो बात करें हम लोग इनके रिएक्शंस की, तो मेजरली सेवन टाइप के रिएक्शंस हो सकते हैं, सेवन टाइप के कॉन्जुगेशन रिएक्शंस हो सकते हैं। तो first is the most important is the glucuronic acid conjugation और ग्लूकुरोनाइडेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैक्सिमम ड्रग लगभग फिफ्टी परसेंट ड्रग जो है इसी के थ्रू आपके एलिमिनेट होते हैं हमारे बॉडी के बॉडी से। इनमें जो एंजाइम है वो होता है ग्लूकोनाइल ट्रांसफरेज। ये जो एंजाइम्स हैं वो क्या है आपके माइक्रोसोमल एंजाइम्स हैं। आपके glucuronyl transferase is the microsomal enzyme, ठीक है। मेनली आपके तीन चार एंजाइम ही आपके माइक्रोसोमल होते हैं इस रिएक्शंस में। एक है आपका ग्लूकोनाइल ट्रांसफरेज, सेकेंड है आपका ग्लूटाथियोन एस ट्रांसफरेज, उसके अलावा आपका एमिनो एसिड ट्रांसफरेज। कुछ एंजाइम ही हैं जो कि माइक्रोसोमल होते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, आपका जो रिएक्टेंट है, एक तो आपका ड्रग होगा आर एक्स एच ड्रग होगा, एक होता है आपका यू डी पी ग्लूकोनिक एसिड, और इनका जो कॉन्जुगेशन है इस तरीके से आर एक्स और जी ए बनता है, ठीक है। जो आपका आर एक्स है मतलब जो ड्रग है वो आपके ग्लूकोनिक एसिड से कंजुगेट कर लेते हैं, जो कि हाईली पोलर होते हैं और इसलिए एक्सक्रीट आउट हो सकते हैं, ठीक। इनमें जो सबस्ट्रेट हैं वो आपके हाँ, हाइड्रोक्सी ग्रुप होगा, एसिडिक ग्रुप होगा, मीन्स कार्बोनिल ग्रुप होगा, आपके सल्फोनामाइड ग्रुप हो सकता है या फिर एन एच ओ एच ग्रुप हो सकता है। तो ये आपके सबस्ट्रेट हैं जिनसे आपके जो ग्लूकोनिक एसिड है जाके बाइंड अप करता है। फॉर एग्जाम्पल की बात करें ड्रग के रूप में आपका मॉर्फिन, एसिटामिनोफेन, डायजेपाम, डिजिटॉक्सिन, कुछ एग्जाम्पल्स हैं। उसके अलावा बहुत सारे ड्रग मैंने कहा जैसे कि 50% ड्रग जो हैं इस पाथवे के थ्रू एक्सक्रीट आउट हो सकते हैं, ठीक। जो कि जो एंजाइम्स हैं आपके माइक्रोसोमल एंजाइम्स हैं तो ये बेसिकली आपके लीवर्स में होते हैं, उसके अलावा आपके इंटेस्टाइन्स, किडनी, स्किन और लंग्स और ब्रेन में भी प्रेजेंस होते हैं और उनसे भी वो मेटाबोलाइज्ड हो सकते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट आपका acetylation reactions, means acetyl group का ऐड होना या कॉन्जुगेट होना उस ड्रग पे। तो बेसिकली इसमें जो एंजाइम्स हैं वो रिक्वायरमेंट होगा आपका N acetyl transferase, N acetyl transferase जो कि नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम है। याद रखिए ये आपके नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम्स हैं।
ठीक, क्लियर है। अब बात करें इसमें जैसे कि हमारा जो सबस्ट्रेट है या जो रिएक्टेंट है वो होता है आपका R C O S C O A, मतलब एसिटाइल कोएंजाइम ए। और ये जो आपका एसिटाइल कोएंजाइम ए है वो कहीं ना कहीं क्रेब्स साइकिल से, टी सी ए साइकिल से ही मिलता है। जो आपके इसमें जो साइकिल्स होते हैं इनमें जो रिलीज होते हैं टी सी ए से आपका एसिटाइल कोएंजाइम ए, वही आपका यूज़ होता है सबस्ट्रेट आपके इस रिएक्शंस में, जो कि एन एसिटाइल करता है। मीन्स आपके जो एन ग्रुप है उनमें आपके एसिटाइल ग्रुप को एडअप करता है। ठीक है, तो इसके जो बेसिक सबस्ट्रेट है वो होता है आपका एरिन एमिन, मतलब आपके aromatic amines, sorry aromatic amines में बेसिकली होते हैं, जिससे आपका N H A R N H C O R आपका बन जाता है, जो कि आपका एक तरीके से जो ड्रग है उनमें आपका जैसे कि बात करें हम लोग आइसोनियाजिड की, जो कि एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है, उसके अलावा सल्फोनामाइड की, उसके अलावा डेप्सोन की, इन ड्रग्स का आपके Acetylation के थ्रू एक्सक्रीट आउट होते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट ये रिएक्शंस होते हैं, क्योंकि ये जो एंजाइम्स हैं एन एसिटाइल ट्रांसफरेज एंजाइम, ये जेनेटिकली डिफर डिफर हो सकते हैं। तो ये जो एंजाइम है आपके किसी किसी बॉडी के में फास्ट एसिटाइलेटेड होते हैं, किसी में स्लो होते हैं। मीन्स किसी में, किसी के बॉडी में ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो कि बहुत ही फास्टली रिएक्शंस करते हैं, किसी में स्लो करते हैं। तो ये दो टाइप के होते हैं आपके, एक होता है आपका फास्ट और एक होता है आपका स्लो, स्लो रिएक्टिंग एंजाइम। तो दोनों में बहुत फर्क है। इससे क्या होगा, जैसे कि बात करें हम लोग आइसोनियाजिड की, तो आइसोनियाजिड जो है इस एंजाइम्स के थ्रू एक्सक्रीट आउट होते हैं, एलिमिनेट होते हैं। तो आपके ये जो ड्रग हम लेंगे, अगर किसी की बॉडी में fast N acetyl transferase enzyme होगा तो फास्टली इस ड्रग को मेटाबोलाइज करेगा, तो जो एलिमिनेशन रेट है वो बढ़ जाएगा, और जो आपका कंसंट्रेशन है ड्रग का, फ्री ड्रग कंसंट्रेशन जो आपके प्लाज्मा में होगा वो कम हो सकता है, तो डोज की रिक्वायरमेंट बढ़ सकती है, थेरेपेटिक इफेक्ट नहीं मिलेगा। लेकिन ऐसे परसेंट, ऐसे पर्सन जिनमें आपके slow N acetyl transferase enzyme होगा, तो उनमें इस ड्रग का जो metabolism है वो स्लो होगा। Metabolism स्लो स्लो होगा मतलब एलिमिनेशन स्लो होगा, उससे जो ड्रग कंसंट्रेशन है आपके फ्री ड्रग कंसंट्रेशन हमारे बॉडी के अंदर में वो बढ़ जाते हैं, तो बढ़ने से उसके टॉक्सिक इफेक्ट भी मिल सकते हैं। तो उन पेशेंट्स में डोज की रिक्वायरमेंट कम हो सकती है इस एंजाइम के वजह से, क्योंकि जेनेटिकली वो डिफर डिफर हो सकते हैं इन एंजाइम की एक्टिविटी। ठीक, बात करें हम लोग एंजाइम की, तो ये आपके नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम्स हैं और ये आपके R E C means reticulo endothelial cells of the liver, उसके अलावा आपके जी आई म्यूकोसा, उसके अलावा ब्लड और लंग्स में भी प्रेजेंस होते हैं। ठीक, तो ये बेसिक थिंग्स था आपके, बेसिक पॉइंट्स था आपके Acetylation रिएक्शंस का। अब आते हैं नेक्स्ट आपके Methylation रिएक्शंस का, मीन्स इसमें मिथाइल ट्रांसफरेज एंजाइम यूज होता है या ट्रांसमिथाइलेस एंजाइम यूज होता है। ठीक है, ये एंजाइम का नाम है ट्रांसमिथाइलेस, जो भी एक तरीके से नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम है।
मीन्स ये जो एंजाइम है वो आपके ए सी आर में प्रेजेंस नहीं होते हैं, ये आपके साइटोप्लाज्म में हो सकते हैं। बात करें हम इसके सबस्ट्रेट की, तो वो होता है आपका आर एस एच जो ड्रग है। उसके अलावा S adenosine methionine, S adenosine methionine एक तरह की सबस्ट्रेट होता है जो कि आपके जो एमिनो एसिड्स हैं मिथियोनिन वगैरह, सिस्टीन वगैरह, उनसे मिलता है। तो ये बनता है आपका methylated derivative of the drug. तो एक तरीके से इनमें जो ड्रग होते हैं वो होते हैं आपके कैटेकोलामिन्स, मीन्स आपकी जो एड्रेनलिन है, नॉर एड्रेनलिन है, डोपामिन है, ये सब का होता है। उसके अलावा आपके हिस्टामिन का भी होता है। तो ये बेसिक आपके पॉइंट्स है Methylation के। अब आते हैं next sulphate conjugation, means sulphate का कॉन्जुगेट होना, जिसमें आपके सल्फो ट्रांसफरेज एंजाइम यूज होगा। Sulpho transferase enzyme is also a N M E, means non microsomal enzyme. Clear है। इसमें जो आपका सबस्ट्रेट है वो होता है phosphoadenosyl phosphosulphate, phosphoadenosyl phosphosulphate use होता है, जो कि आपके एस ओ थ्री से कंजुगेट करते हैं आपके ड्रग। ठीक, ये जो एंजाइम्स हैं वो आपकी लीवर पे, किडनी पे या फिर इंटेस्टाइन पे हो सकते हैं। ये भी नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम्स होते हैं। और जो ड्रग है वो होते हैं आपके एक तरीके से आपका जो सबस्ट्रेट है वो आपका फिनॉल्स होगा, एरोमेटिक अमीन्स होगा। तो ड्रग की बात करें तो वो है आपका सल्ब्यूटामाइल, टर्ब्यूटालिन और मिथाइल डोपा। तो इन सब ड्रग का आपका इस पाथवे के थ्रू एक्सक्रीट आउट होते हैं या एलिमिनेट होते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट फाइव, वो है आपका ग्लूटाथियोन। ठीक है, तो उसमें आपको इसको जो है हम जी एस एच भी बोलते हैं, रिड्यूस्ड ग्लूटाथियोन। ये आपके एक तरीके से नॉन एंजाइमेटिक एंटीऑक्सीडेंट्स है। ये आपके सल्फाइड्रेल इसमें ग्रुप प्रेजेंस होते हैं ग्लूटाथियोन पे और रिड्यूस्ड फॉर्म में होते हैं। जो एंजाइम की रिक्वायरमेंट है वो होता है आपका जी एस एच एस ट्रांसफरेज, जो कि माइक्रोसोमल और नॉन माइक्रोसोमल दोनों होते हैं। यही एक ऐसा एंजाइम्स हैं जो कि माइक्रोसोम्स में भी होते हैं और नॉन माइक्रोसोमल्स में भी होते हैं। ठीक है, ये आपके पॉइंट्स हैं, आप नोट रखिए, याद रखिए, इससे क्वेश्चंस आ सकते हैं। बात करें तो सिंपल ये आपका इससे जाके अटैच्ड होगा। और इसमें बेसिकली आपके मेन कॉन्सेप्ट ये है कि आपका फ्री रेडिकल एलिमिनेशन, जो फ्री रेडिकल्स बनाते हैं आपके एल्किल हेलाइड्स वगैरह, हेलाइड्स वगैरह, उनके जो फ्री रेडिकल्स हैं वो इसके थ्रू एलिमिनेट होते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा रिएक्शंस हैं, ये एक तरीके से बहुत ही इंपॉर्टेंट डिटॉक्सिफिकेशन रिएक्शंस हैं। जितने भी ऑक्सीडेंट हैं, जितने भी आपके फ्री रेडिकल्स हैं या मॉलिक्यूल्स हैं, उनको ये एलिमिनेट करता है। ये आपके एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है जो कि नॉन एंजाइमेटिक होगा। ठीक है, अब आते हैं ड्रग की। इसमें आपके इपोक्साइड है, एन ऑक्साइड है, पैरासिटामोल है, एथाक्रिनिक एसिड्स है। इन ड्रग्स का, इन मॉलिक्यूल्स का ये इजीली कॉन्जुगेट करके इसकी आउट करता है, क्योंकि ये जो मॉलिक्यूल्स होते हैं एन ऑक्साइड, इपोक्साइड, ऑलरेडी बात कर चुके हैं, बहुत ही टॉक्सिक होते हैं। ये कैंसरोजेनिक या कार्सिनोजेंस भी होते हैं, कार्सिनोजेनिक एक्शन भी इनमें होता है, कैंसर कॉज कर सकता है। ठीक, नेक्स्ट है आपका amino acid like glycine and glutamate conjugate, जो कि ट्रांसफरेज एंजाइम के प्रेजेंस में होते हैं।
और ये जो एंजाइम है वो आपके होते हैं माइक्रोसोमल एंजाइम होते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है आपके एरोमेटिक एसिड्स या एल्किल हेलाइड्स, एराइल एल्काइल एसिड्स का होता है। और बेसिकली बात करें ड्रग की तो उसमें आपके हेलोपेरिडोल, फिनाइल एसिटिक एसिड या सैलिसिलिक एसिड वगैरह का इसमें इसके थ्रू एलिमिनेट होते हैं। फिर आते हैं नेक्स्ट आपका water conjugation, जिसमें आपके इपोक्साइड हाइड्रोक्सिलेस एंजाइम यूज होता है। ये जो आपके इपोक्साइड हाइड्रोलेस एंजाइम है वो आपके माइक्रोसोमल्स में भी होते हैं और आपके साइटोसोल्स में भी होते हैं। तो इनमें जो बेसिकली आपके एरिन ऑक्साइड्स का होता है, जो कि ड्रग की बात करें वो है आपका बेंजोपायरेन या कार्बामेजापिन्स वगैरह ड्रग का इससे मेटाबोलाइज्ड होते हैं। उसके अलावा आपके जो साइटोसोल्स में होते हैं वो आपके एल्किन ऑक्साइड्स या फैटी एसिड इपोक्साइड्स का एलिमिनेट करते हैं। इसकी बात करें leukotriene A four. So these are the basics about the conjugation reactions or phase 2 reactions of the drug metabolism. And if you want to note this lecture, please take a screenshot, and if you like my videos, please press the like button, share with your friend, and any feedback please comment on the comment section that motivates me for the upcoming videos. In last, thank you, keep watching.